Kalki जन्म हो चुके हैं, अपना लीला आरंभ भी कर चुके हैं। एक अवतार को जो जो साधना तपस्या करने की आवश्यकता है उसका भी आरंभ कर चुके हैं। 600 सालों पहले गुरु अच्युतानंद जी ने जो जो संकेत लिखे थे सब हो भी रहा है। जगन्नाथ मंदिर में खून के छींटे, आकाश धुएं के रंग में परिवर्तन होना हो, ऋतु चक्र में परिवर्तन होना हो, सोलर स्टॉर्म हो, कोविड की महामारी हो, 2020 से लेके 22 तक जो जो संकेत मालिका में लिखा था सब हुआ है, आगे भी होता रहेगा। लेकिन ऐसा कौन सा संकेत गुरुदेव ने लिखा है जो आगे होगा और Kalki के प्रकट होने का, प्रकाश होने का प्रमाण वहीं से मिलेगा।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
2020 के बाद से पूरे विश्व में एक अजीब सी इच्छा जागृत हुई है। Kalki कौन है, कहाँ है, Kalki कब आएंगे, Kalki क्या करेंगे। ये इच्छा शक्ति ऐसे ही अचानक से सबके अंदर जागृत नहीं हुई। ये योग माया का खेल है, सृष्टि का खेल है, क्योंकि आखिरी अवतार आ चुके हैं। अगर योग माया ये खेल नहीं रचाती और आपके अंदर इच्छा शक्ति जागृत नहीं होती तो kalki avatar का कोई महत्व ही नहीं रहता। ठीक वैसे ही जैसे आपके घर में कोई गेस्ट आने वाला है, अगर आपको पहले से ही मालूम चल जाएगा तभी तो आप उनके स्वागत के लिए तैयारी कर पाएंगे। ठीक वैसे ही अगर भक्तों को मालूम ही नहीं चलेगा Kalki कब आएंगे तो तैयारी कैसे करेंगे भला। हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, भगवान के लिए भक्त नहीं होते बल्कि भक्तों के लिए भगवान होते हैं। गुरु अच्युतानंद जी का समाधि स्थल उड़ीसा का नेमाड़ा नामक स्थान है। समाधि के ऊपर है बरगद का पेड़। गुरुदेव ने कहा है कि जब उस बरगद के पेड़ का डाली मेरे समाधि के सिर पर छुएगा, टच करेगा, समझ लेना Kalki प्रकट होने वाले हैं। क्या ये हो चुका है? नहीं दोस्तों, लेकिन कुछ ही दिनों में होने वाला है, बस और थोड़ा सा ही बाकी है। ये तो एक रहस्य है, लेकिन सबसे बड़ा रहस्य समाधि स्थल के नीचे छुपा है। कैसा रहस्य? समाधि स्थल के नीचे मौजूद है अति महागुप्त ग्रंथ, जिसमें बहुत सी बातें लिखी गई है। क्या लिखा है? महाभारत के बारे में। लेकिन महाभारत तो द्वापर युग में हो चुका है। द्वापर का महाभारत शेष नहीं हुआ है दोस्तों, बाकी है, जो कि इस कलयुग में आखिरी समय में लड़ा जाएगा। इसीलिए सारे योद्धा फिर से जन्म हुए हैं, युद्ध की तैयारी कर रहे हैं। कईयों ने तो आरंभ भी कर दिया है। रूस यूक्रेन का युद्ध उसका प्रमाण है। रूस यूक्रेन का नेतृत्व कर रहे दो लोग कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है दोस्तों, दोनों द्वापर के महाभारत के योद्धा हैं। नाम खुल के बता नहीं सकता, अनुमति नहीं है, क्योंकि गुरुदेव ने कुछ नियम बनाया है जिसका पालन करना पड़ेगा। लेकिन आपको गारंटी देता हूं, जितनी महागुप्त बातें मैंने आज तक डिकोड करके आप सबको कहा है, शायद ही कोई बोल पाएगा। मालिका की रचना डराने के लिए नहीं की गई है, बल्कि भक्तों को सतर्क करने के लिए की गई है। खुद को पहचानिए दोस्तों, आत्ममंथन कीजिए, क्योंकि समय बहुत कम है और कली हर जगह भारी है। हमें इससे निकलना है और एक ऊंचे स्तर पर पहुंचना है। परिवर्तन ही इस समाज का इकलौता नियम है। अगर अभी परिवर्तन को ग्रहण नहीं करेंगे तो आगे आप ही फंसेंगे। सत्य और धर्म का मार्ग सबसे श्रेष्ठ मार्ग है। सनातन में हमें यही सिखाया गया है। अभी समय है फिर से उस सनातन के संस्कृति को दोबारा आरंभ करने की, तभी जाके कुछ अच्छा फल मिल पाएगा। आप सबने मुझे बहुत प्रेम दिया है, साथ दिया है, योगदान भी दिया है। आप सबको हृदय से धन्यवाद करना चाहूँगा। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।